शराब घोटाले की वजह से विवादों में घिरे अरविंद केजरीवाल और उनकी आम आदमी पार्टी के खिलाफ में सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाते हुए 11,000 वोल्ट का झटका दे दिया है, जिसकी वजह से आम आदमी पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है। दरअसल केजरीवाल के वकीलों की ब्रिगेड ने सुप्रीम कोर्ट में पूरा जोर लगा दिया कि मोदी के खिलाफ, लेकिन अंत में केजरीवाल मुंह के बल औंधे गिर गए और मोदी की बड़ी जीत हुई है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का हम विश्लेषण करेंगे और इसके अलावा शराब घोटाले में जेल में बंद मनीष सिसोदिया मामले में भी सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी खबर है। इन दोनों ही मामलों का हम इस रिपोर्ट में विस्तार से जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार को बड़ा झटका लगा है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार का कार्यकाल छह महीने बढ़ाने के केंद्र के फैसले को बरकरार रखा है। कोर्ट ने नरेश कुमार को केंद्र सरकार की ओर से दिए गए सेवा विस्तार पर हस्तक्षेप करने से साफ तौर पर इंकार कर दिया है। आपको बता दें कि नरेश कुमार 30 नवंबर को रिटायर होने वाले थे, जिसके बाद में केंद्र ने उन्हें छह महीने का एक्सटेंशन दिया है। इस पर दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने आपत्ति जताई थी। सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ ने मामले पर बोलते हुए कहा कि केंद्र सरकार के फैसले को कानून का उल्लंघन नहीं माना जा सकता। पीठ ने कहा कि हम स्पष्ट करते हैं कि कार्यकाल के विस्तार को बरकरार रखने वाला आदेश प्रारंभिक दृष्टिकोण पर आधारित है। संविधान पीठ राष्ट्रीय राजधानी में यानी कि दिल्ली में सेवाओं से संबंधित संशोधित कानून का परीक्षण के समय लंबित मुद्दों पर कोई विचार नहीं किया। पीठ ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्रालय को मुख्य सचिव का कार्यकाल बढ़ाने का अधिकार है, जो संविधान की राज्य सूची की सातवीं अनुसूची के प्रविष्ट एक, दो और आठ से संबंधित सभी मुद्दों से निपटता है। पीठ ने कहा कि यह विषय दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार के विधायी और कार्यकारी दायरे से बाहर के हैं, इसलिए प्रारंभिक नजर में केंद्र के पास मुख्य सचिव का कार्यकाल बढ़ाने की जरूरी शक्तियां हैं। इधर सेवा विस्तार का विरोध कर रही दिल्ली सरकार की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी पक्ष रख रहे थे। सिंघवी ने कोर्ट से कहा सुनवाई के दौरान कि मुख्य सचिव के अधीन दिल्ली सरकार के कई ऐसे मामले हैं जो दिल्ली सरकार के विशेष क्षेत्र में आते हैं। ऐसे में दिल्ली सरकार को अपनी बात कहने का अधिकार होना चाहिए। गौरतलब है कि केंद्र ने मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट के समक्ष कहा था कि नरेश कुमार का कार्यकाल बढ़ाना चाहते हैं। हालांकि इस पर पीठ ने केंद्र से यह सवाल किया था कि उसके पास में सिर्फ क्या एक ही व्यक्ति बचा है जिसका वो कार्यकाल बढ़ाना चाहते हैं और भी तमाम आईएएस ऑफिसर हैं, क्या उनमें से नियुक्ति नहीं की जा सकती? इस पर केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि वो कुछ समय के लिए ही मुख्य सचिव को सेवा विस्तार देने पर विचार कर रही है। केंद्र ने यह भी कहा कि नए मुख्य सचिव की नियुक्ति के मौके पर दिल्ली सरकार को संभावित अधिकारियों के नामों की लिस्ट सौंपने के साथ चर्चा भी की जाएगी। अब दोस्तों रुक कर लेते हैं अगली बड़ी खबर का, जो कि सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। दिल्ली के शराब घोटाले में आरोपी और पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। उन्होंने जमानत याचिका खारिज किए जाने के फैसले पर पुनर्विचार करने के लिए एक रिव्यू पिटीशन दाखिल कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने 30 अक्टूबर को सिसोदिया की जमानत याचिका को सिरे से खारिज कर दिया था। तब सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि जांच एजेंसी 338 करोड़ रुपए के लेन देन की बात अस्थायी रूप से साबित कर पाई है। लगभग आठ महीने से जेल में बंद सिसोदिया की जमानत याचिका सुप्रीम कोर्ट से पहले ही खारिज हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर छह से आठ महीने में ट्रायल पूरा नहीं होता है या फिर अगले तीन महीने में ट्रायल की रफ्तार धीमी रहती है तो वो जमानत याचिका फिर से दाखिल कर सकते हैं। तो ऐसे में अभी न तीन महीने का समय बीता है न छह महीने का, इसलिए सिसोदिया जमानत याचिका दाखिल नहीं कर सकते, लेकिन रिव्यू पिटीशन दाखिल की है। सुप्रीम कोर्ट से पहले दिल्ली हाई कोर्ट भी सिसोदिया की जमानत याचिका को खारिज कर चुकी है। मई में हाई कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका खारिज करते हुए कहा था कि सिसोदिया पर काफी गंभीर आरोप हैं। हाई कोर्ट ने कहा था कि सिसोदिया का इस मामले में व्यवहार भी सही नहीं रहा है, वो गवाहों को प्रभावित कर सकते हैं। इनके पास में 18 विभाग रहे हैं, पूर्व डिप्टी सीएम भी रहे, इसलिए उनको जमानत नहीं दी जा सकती। शराब नीति घोटाला मामले में सीबीआई ने इस साल 26 फरवरी को दोस्तों मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया था। इसके बाद में 9 मार्च को भी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने सिसोदिया को गिरफ्तार कर लिया था। तब से ही सिसोदिया लगातार जेल में बंद हैं, बाहर आने के लिए तड़फड़ा रहे हैं, लेकिन कोर्ट से हर बार उन्हें झटका लगता है। ईडी शराब घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले की जांच कर रही है। इस मामले में अदालत ने सिसोदिया की न्यायिक हिरासत को 11 दिसंबर तक के लिए बढ़ा दिया है। वहीं सीबीआई के केस में सिसोदिया को 22 दिसंबर तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। यानी कि जो मनीष सिसोदिया है उन पर दोहरी मार पड़ी है। एक तरफ जहां 10 दिसंबर तक के लिए उनकी न्यायिक हिरासत बढ़ाई गई है, तो दूसरी तरफ सीबीआई के मामले में 22 दिसंबर तक के लिए उनकी न्यायिक हिरासत बढ़ा दी गई। यानी कि इंटेरोगेशन को जो का जो दौर है, वो थमेगा नहीं, वो लगातार जारी है जब तक दिल्ली में शराब घोटाले के सरगनाओं को सलाखों के पीछे नहीं भेज देती जांच एजेंसी, चाहे फिर वो सीबीआई हो, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट हो, तब तक मनीष सिसोदिया से सवालातों का सिलसिला हवालात में लगातार जारी रहेगा। दूसरी तरफ संजय सिंह से भी सच उगलवाया जा रहा है। लगातार धीरे धीरे तमाम एविडेंसेस के बेसिस पर ये और भी तेजी से पुख्ता होता चला जा रहा है कि किस तरीके से शराब घोटाले को अंजाम दिया गया, कैसे कुछ एक अपने मन पसंदीदा व्यापारियों को फायदा दिलाने के लिए कानून को ताक पर रखा गया, कानून की धज्जियां उड़ा दी गई। तो कुल मिलाकर के दो ये बड़ी खबरें थी सुप्रीम कोर्ट से। पहली खबर में अरविंद केजरीवाल को 11,000 वोल्ट का झटका लगा है और मोदी सरकार की यानी कि केंद्र की सरकार की बहुत बड़ी जीत हुई है। जिन्हें भ्रष्ट करप्ट बता रहे थे अरविंद केजरीवाल सचिव को, उनका एक्सटेंशन कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। आपको पता होगा कि केजरीवाल की तरफ से ये आरोप लगाए गए, उनके बेटे पर भी कई करोड़ रुपए घोटाले के आरोप लगा दिए गए अरविंद केजरीवाल की तरफ से, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे के पूरे मामले की दिशा और दशा ही बदल करके रख दी है, जिसकी वजह से आम आदमी पार्टी में सन्नाटा पसरा हुआ है और अरविंद केजरीवाल के लिए ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला कहीं ना कहीं गले की फांस बनने जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल ने क्रिटिसिज्म के नाम पर जो पर्सनल पॉलिटिकल अटैक किए हैं वो भी अब लोगों के बीच में जगजाहिर हो चुके हैं। बहरहाल जो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फरमान जारी हुआ है और केजरीवाल को जो 11,000 वोल्ट का झटका लगा है, इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही मैं नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।